गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कक्षा आठवीं में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग देख रहे हैं हमारे इतिहास और नागरिक शास्त्र विषय का वीडियो दूसरा, और जिसमें आज हम लोग जानेंगे हमारे पाठ एक के इतिहास के साधन के संदर्भ में प्रस्तुत सामने की जानकारी, जिसमें आज हम लोग प्रतिमाएँ और स्मारक के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। स्टूडेंट्स, आपको याद होगा लास्ट वीडियो में हमने भौतिक साधन और भवन तथा वास्तु के बारे में चर्चा की थी, तथा इसके अलावा नागपुर में स्थित वस्तु संग्रहालय और इतिहास के बारे में भी हमने जानकारी ली हुई है। आज हम लोग प्रतिमाएँ और स्मारक जो कि हमारे आसपास देखने के लिए हमें मिलते हैं उसके बारे में हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको प्रतिमाएँ और स्मारक के बारे में जानकारी बता दूँ। तो प्रतिमाएँ यानी वो होती है जो कि हमारे घर में हम टंगा के रख सकते हैं, परंतु स्मारक वो होते हैं जो हमारे घर में नहीं तो चौकों में, बहुत सारे स्क्वायर्स में या फिर बड़ी-बड़ी गार्डन में या फिर कॉर्नर में बहुत ही सुंदर तरीके से उसे लगाया जाता है, बनाया जाता है। तो ये स्मारक किस लिए बनाए गए होते हैं या फिर किस वजह से उनको हर एक स्क्वायर में स्थापित किया गया होता है, तो इसके बारे में आपको बता दूँ स्टूडेंट्स कि स्वतंत्रता के काल में ऐसे अनगिनत स्वतंत्र सेनानी हुए कि जिनके बारे में हमें अभी भी उनके प्रति बहुत ज़्यादा आदर, सम्मान और निष्ठा है कि जो हम लोग कभी सोचे भी तो उनके जैसे बनने की कोशिश भी यदि करें तो हम लोग नहीं बन सकेंगे। तो स्वतंत्रता पूर्व और स्वतंत्रता पश्चात समय में अनगिनत व्यक्तियों के स्मारकों का निर्माण और प्रतिमाओं के रूप में आ, के रूप में किया गया। जैसे बहुत सारे स्वतंत्र सेनानी हैं, उनके स्मारक और प्रतिमाएँ बनाई गई। तो आधुनिक भारत के इतिहास के अध्ययन की दृष्टि से ये प्रतिमाएँ भी महत्वपूर्ण है। मतलब यदि हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास के संदर्भ में अगर दृष्टि रखें तो आपको पता है कि आजकल <clears throat> हर एक प्रतिमाओं में बहुत सारे जो स्वतंत्र सेनानी हैं वो तो हमको उनकी उनकी बहुत सारी ख्याति हमें पता है, जिनके बारे में हमने वर्तमान पत्रों में और बहुत सारी पाठ्य पुस्तकों में उनके बारे में जानकारी प्राप्त की, लेकिन वो दिखते कैसे थे? तो जैसे आपको पता है डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा से आपको ये समझ में आ जाता है, उनके स्मारक से ये समझ में आ जाता है कि उनकी रूपरेखा कैसी होती होगी। महात्मा गांधी के बारे में यदि हम लोग बात करें तो वो कैसे दिखते थे। फिर हम लोग जवाहरलाल नेहरू या वल्लभ भाई पटेल या फिर सरोजनी नायडू, ऐसे अनगिनत स्वतंत्र सेनानियों के बारे में यदि हम लोगों ने बात की तो उनके प्रतिमाओं से उनकी स्मारकों से हमको उनके रूपरेखा के बारे में और उनके निर्माण के बारे में बहुत आसानी से बहुत सारी चीज़ें समझ सकती हैं। वैसे ही विविध प्रतिमाओं के आधार पर हमें तत्कालीन शासकों और समाज के प्रतिष्ठित व्यक्तियों के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। यानी कि प्रतिमाएँ और स्मारक उस समय के शासक और समाज के प्रति व्यक्तियों के बारे में आपको ये जानकारी वो दिलाते हैं। तो प्रतिमाओं के नीचे एक पाटी रखी होती है बेटा, जिससे संबंधित उस व्यक्ति का पूरा नाम लिखा होता है, जन्म मृत्यु का उल्लेख होता है उसके पाटी पे, उस व्यक्ति के कार्यों का संक्षेप में उल्लेख भी किया गया होता है, जीवन पट के विषय में जानकारी प्राप्त की गई होती है और ये सब जानकारी उस पाटी पर आपको आसानी से देखने के लिए मिल जाती है। महात्मा ज्योतिराव फुले, लोकमान्य तिलक, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमाओं की तरह विभिन्न घट विभिन्न घटनाओं की स्मृति में निर्माण किया गया स्मारक भी संबंधित घटनाओं के बारे में आपको जानकारी बताते हैं। तो ये देखिए, बहुत सारे ऐसे जो स्वतंत्र सेनानी थे उनके बारे में जो प्रतिमाएँ आप यहाँ वहाँ हर जगह देख सक दे, देखते हैं, उनमें उनसे संबंधित घटनाओं का भी विवरण बहुत अच्छे से किया गया होता है स्टूडेंट। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे नागपुर में भी ज़ीरो माइल चौक पे या फिर सुभाष चौक पे या फिर टेलीफोन एक्सचेंज चौक पे यदि आपने कभी देखा होगा तो मोरारजी देसाई, सुभाष चंद्र बोस और आ, बहुत सारे स्वतंत्र सेनानियों के बारे में भी आपको जानकारी बताई गई है, है ना। तो मेयो हॉस्पिटल के सामने भी आपको पता होगा बेटा, वहाँ पे भी एक बहुत बहुत ही प्रख्यात स्वतंत्र सेनानी का स्मारक वहाँ पे लगाया गया है, है ना, जिन्होंने छाती पे गोली खाई। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं उनके प्रति अगर बताई गई तो आपको सोचने भर से ही आ, आ, हमारे पूरे शरीर में कैसे तो भी कपकपी सी महसूस होगी। ऐसे बहुत सारे स्वतंत्र सेनानियों के चित्र, उनके प्रतिमा और उनके स्मारकों से हमें बहुत सारी जानकारी आसानी से प्राप्त हो जाती है। तो घटनाओं का कालखंड, उन घटनाओं से जुड़े व्यक्ति आदि की जानकारी देते हैं, जैसे विभिन्न स्थानों के शहीद स्मारक। तो देखिए, जैसे ज़ीरो माइल चौक पे जो बहुत सारे शहीदों का स्मारक आपने कभी देखा होगा, है ना। तो कभी वहाँ पे विजिट कीजिए, वहाँ पे आपको उनके बारे में जानकारी प्राप्त करिए, उससे आपको बहुत सारी उनके प्रति, उनकी वास्तविक जीवन के प्रति बहुत सारी अच्छी अच्छी जानकारी उसमें मिल सकती है। तो आप अपने समीप के परिसर में पाए जाने वाले स्मारकों और प्रतिमाओं की जानकारी प्राप्त करो, उनके आधार पर तुम्हें उस घटना अथवा व्यक्ति के विषय में कौन सी जानकारी प्राप्त होती है उसे लिखो। आप यह कृति जरूर करके देखिए। अब इसके बाद हम लोग चलते बेटा हमारे अगले भाग की तरफ, वो है अगले भाग की तरफ, वो है लिखित साधन। देखिए, इसके बाद आने वाले हैं मौखिक साधन, लिखित साधन।
अभी तक हमने मौखिक साधनों के बारे में जानकारी ली हुई है। इसके बाद आएँगे लिखित साधन और उसके बाद आएँगे मौखिक साधन। तो हर एक साधन में कौन-कौन से भाग इसके अंदर आते हैं वो सभी आपको पता होने बहुत ज़रूरी है। तो लिखित साधन में आपको बताना चाहूँगा बेटा कि ये एक आकृति आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। इस लिखित साधन के जो इनमें समावेश होने वाली बातें हैं उनके बारे में ये तख्ता आपको यहाँ पे बनाकर बताया गया है। तो इसमें सबसे पहले आता बेटा पत्राचार, दूसरा आता है विदेशी व्यक्तियों का लेखन, तीसरा है समाचार पत्र, चौथा है चरित्र, पांचवा है पुस्तकें, छठवां है आत्मचरित्र, सातवां है फैक्ट्री रिकॉर्ड और आठ और आठवां है बेटा पत्रिकाएँ। ठीक है, तो इस तरह से आठ निम्न बातों का समावेश किस तरह से लिखित साधन में हुआ है, इस यह आपको आधुनिक भारत के इतिहास के लिखित साधनों के बारे में बताता है, समावेश किस तरह से हुआ है इसकी जानकारी आपको देता है। तो इनमें जो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट आपको बताई गई है बेटा, समाचार पत्र और पत्रिकाएँ। इससे हमारे आधुनिक भारत में बहुत ज़्यादा मदद साबित हुई है। और जो प्राचीन भारत था जहाँ पे अंग्रेजों के शासन के काल में इन समाचार पत्रों से ही जागरूकता हमारे भारतीयों में होती थी और उसी के वजह से हम लोग विद्रोह कर पाए और हमारे हो हमारे ऊपर होने वाले अन्यायों का हमना हमने बहुत ही दृढ़ता से सामना किया। ठीक है, वो हिम्मत क्यों आई, कैसे आई, तो इसके बारे में आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। समाचार पत्र और पत्रिकाएं ही उसका एकमात्र साधन था कि जो भारतीयों के शरीर के अंदर, भारतीयों के खून में वो दबदबा, वो शोला, वो लहू बनकर बहता था, जिससे हमें अंग्रेजों के ऊपर, अंग्रेजों से दो हाथ करने की हिम्मत उससे हमको मिली। तो समाचार पत्रों द्वारा हमें समसामयिक घटनाओं की जानकारी प्राप्त होती है। साथ ही समाचार पत्रों में किसी घटना का गहन विश्लेषण, विद्वानों की मत प्रतिक्रियाएं प्रतिक्रियाएं, संपादकीय लेख प्रकाशित होते रहते हैं। देखिए, समाचार पत्रों में ही सिर्फ घटना ही या जानकारी प्राप्त नहीं होती, तो हमें बहुत सारे विद्वानों के विश्लेषण, मत प्रतिक्रियाएं के बारे में भी जानकारी आसानी से प्राप्त हो जाती है। हमें तत्कालीन राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक गतिविधियों की जानकारी भी प्राप्त होती है। मतलब राजनीति में क्या चल रहा है, समाज में हमारे आसपास क्या हो रहा है, आर्थिक स्थिति हमारे भारत देश की कैसी है, संस्कृति में हम लोग कौन से त्यौहार किस तरह से मना रहे हैं, या फिर गतिविधियों की जानकारी, मतलब कहाँ पे कौन सा खेल खेला जा रहा है, या फिर विदेशों में भारतीयों का डंका किस तरह से हम लोग फैला रहे हैं, मचा रहे हैं, वो सब जानकारी आसानी से समाचार पत्र से हमें प्राप्त हो जाती है। तो स्वतंत्रता पूर्व समय में ज्ञानोदय, ज्ञान प्रकाश, केसरी, दीनबंधु, अमृत बाजार जैसे समाचार पत्र महत्वपूर्ण साधन थे जनजागरण के।
मतलब इन सभी समाचार पत्रों के नाम आपको पता होने चाहिए। अभी यह समाचार पत्र देखने के लिए नहीं मिलते, शायद बंद हो गए, लेकिन जैसे लोकमत हो गया या देशोन्नति हो गया या पुण्य नगरी हो गया या फिर नवराष्ट्र नवभारत जैसे बहुत सारे समाचार पत्र आजकल महत्वपूर्ण साधन है जिससे हमें बहुत सारी जानकारी प्राप्त हो जाती है। तो इन समाचार पत्रों के आधार पर हम अंग्रेज शासन की भारत के विषय में निर्धारित नीतियों और भारत पर हुए परिणामों के विषय में अध्ययन कर सकते हैं। इन्हीं समाचार पत्रों के विषय से ही संदर्भित बहुत सारे भारतीयों ने निर्धारित नीतियों और उनके ऊपर होने वाले अत्याचार, आक्रमण के आधार पर उन्होंने उनसे लड़ने के लिए एक ठेस उन्नीव बना के रखी और उससे ही हमें, हमारे भारतीयों को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ। अंग्रेजों के शासनकाल में समाचार पत्र मात्र राजनीतिक जागरण ही नहीं अपितु सामाजिक पुनर्जागरण के साधन के रूप में भी कार्य कर रहे थे। अंग्रेजों के शासनकाल में ये समाचार पत्र राजनीतिक जागरण ही नहीं तो सामाजिक साधन के रूप में भी कार्य कर रहे थे स्टूडेंट। तो विष्णु शास्त्री, देखिए बेटा यहाँ पे दो ऐसे दिग्गज दिग्गज हम लोग इसे कहेंगे कि व्यक्तियों के बारे में या बहुत बड़े स्वतंत्र सेनानियों के बारे में बताया। उनके दो साप्ताहिक या फिर मासिक पत्रिका के बारे में बताना है, बताया है बेटा। मासिक पत्रिका यानी कि एक महीने में जो छपने वाली मासिक पत्रिका होती है उसे मासिक पत्रिका कहते हैं और साप्ताहिक पत्रिका यानी कि सात दिनों में छपने वाली पत्रिका साप्ताहिक पत्रिका कहते हैं। तो मासिक पत्रिका जो सबसे पहले निकली वो निबंधमाला थी और उसे विष्णु शास्त्री चिपलूनकर ने आ, आ, समाज में लाई थी बेटा। और फिर दूसरे जो साप्ताहिक पत्रिका निकालने वाले लोकहितवादी जिनका दूसरा नाम है, उनका नाम था बेटा गोपाल हरि देशमुख, ठीक है। इन्होंने साप्ताहिक पत्रिका बनाई थी, उसका नाम था बेटा प्रभाकर, ठीक है। और ये दोनों बहुत ही बड़े स्वतंत्र सेनानी थे जिन्होंने हमारे भारत देश को एक नए नए भारत के बारे में जानकारी दी और हमारे हो ऊपर होने वाले अन्यायों के बारे में जानकारी बताई। मासिक पत्रिका, साप्ताहिक पत्रिका, ये दोनों ने छपे छापे। हर सप्ताह में इनकी पत्रिका छपती थी, हर माह में इनकी पत्रिका छपती थी और इनमें लिखे शतप्रत द्वारा विभिन्न सामाजिक और सांस्कृतिक विषयों पर भाष्य किया गया। मतलब इनके आधार पर ही बहुत सारे विभिन्न सामाजिक और सांस्कृतिक विषय पर चर्चा हुई और उसके आधार पर बहुत सारी जानकारी हमारे भारतीयों को प्राप्त हुई। तो अगले वीडियो में हम लोग इसके सामने का भाग जरूर देखेंगे, जहां पर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर और उनका बनाया गया समाचार पत्र भी हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। इसके बाद हम लोग मानचित्र और प्रारूप क्या है ये भी हम लोग ज़रूर देखेंगे। तब तक जितना आज हम लोग ने पढ़ा वो सब आप लोग रीड करिए, लर्न करिए और उसे याद रखिए। Thank you class, take care, bye.